Good morning students, welcome to Study Centre with Devrishi Bhardwaj. Today's topic is electromagnetic induction. तो स्टूडेंट्स आज हम बात करते हैं Electromagnetic Induction के बारे में। देखो क्या होता है, when a conductor is placed in a changing magnetic field some current is induced in it. देखो जब हम किसी conductor को, मतलब अभी इसमें कोई करंट नहीं फ्लो हो रहा है, ओनली वो एक conductor है, ठीक है। जब हम ऐसे किसी conductor को किसी चेंजिंग magnetic field में लेकर जाते हैं, मतलब जो magnetic field चेंज हो रहा होता है, कभी कम होता है कभी ज़्यादा, तो जब हम किसी conductor को चेंजिंग magnetic field में लेकर जाते हैं तो उस conductor के अंदर कुछ करंट आने लगता है, जिसको हम such current is called induced current, जिसको हम Induced Current बोलते हैं, ठीक है। And the phenomena is called electromagnetic induction, और इस फिनोमिना को Electromagnetic Induction बोलते हैं। देखो इंड्यूस्ड का मतलब होता है प्रेरित, मतलब ऐसा करंट जो magnetic field में चेंज होने के कारण पैदा हुआ है, ठीक है। तो ये बात क्लियर हो गई। Electromagnetic Induction क्या है कि जब हम किसी conductor को किसी चेंजिंग magnetic field के अंदर लेकर जाते हैं तो उससे conductor के अंदर एक करंट पैदा होने लगता है, जिसको Induced Current बोलते हैं, और इस फिनोमिना को Electromagnetic Induction बोलते हैं। अब देखो कैसे करेंगे इसको प्रैक्टिकली। जैसे ये एक conductor है, ठीक है, एक कॉइल है, और यहाँ पर हमने एक गैल्वेनोमीटर लगा दिया। देखो गैल्वेनोमीटर का काम क्या होता है पहले ये जान लो। गैल्वेनोमीटर बताता है कि किसी conductor में करंट है या नहीं है, और साथ ही साथ ये भी बताएगा कि उस करंट की डायरेक्शन क्या है, ठीक है। तो हम गैल्वेनोमीटर लगाएंगे चेक करने के लिए कि करंट है या नहीं है। हमने साथ में एक मैग्नेट भी लिया है। अब ये मैग्नेट है। अब हम क्या करेंगे, हमको अगर magnetic field में चेंज करना है तो हम कैसे कर सकते हैं इस मैग्नेट से? इस मैग्नेट को एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाएं, इसको हिलाएं, यहाँ से इधर लेकर जाएं, इधर लेकर जाएं। ऐसा करने से क्या होगा, इसके अंदर डिफ्लेक्शन होगा। अगर इसके अंदर डिफ्लेक्शन होता है गैल्वेनोमीटर के अंदर तो हम कहेंगे कि करंट है। तो हम क्या करते हैं, इस मैग्नेट को इस कॉइल के अंदर लेकर जाते हैं। जैसे ही अंदर लेकर जाएंगे तो क्या होगा, magnetic field में चेंज होगा इसके अंदर जाने से। और हम क्या देखते हैं, जैसे magnetic field में हमने चेंज किया तो जो नीडल है गैल्वेनोमीटर की, ये डिफ्लेक्ट होती है, अपनी जगह से हटती है। इसका हटना, इसका डिफ्लेक्शन करना ये बताता है कि हाँ, इसके कॉइल के अंदर, इस conductor के अंदर करंट आया। फिर हम क्या करेंगे, इस, इस मैग्नेट को अंदर ही रहने देंगे, कोई चेंज नहीं करेंगे, अंदर ही छोड़ देंगे कुछ देर के लिए। तो हम देखते हैं कि कोई डिफ्लेक्शन नहीं होता है नीडल में, इसका मतलब कोई करंट नहीं है। फिर हम क्या करेंगे, मैग्नेट को अंदर से बाहर लेकर आएंगे।
तो फिर से magnetic field चेंज होगा, क्योंकि मैग्नेट को हम फिर से उसकी जगह चेंज कर दी, उसकी पोजीशन चेंज कर दी। तो फिर से हम देखते हैं कि मैग्नेटिक ये जो नीडल है गैल्वेनोमीटर की, ये फिर से डिफ्लेक्ट होती है, लेकिन इस बार अपोजिट डायरेक्शन में डिफ्लेक्ट होती है। जब हम मैग्नेट को अंदर लेकर गए थे तो इसमें डिफ्लेक्शन हुआ था, इस बार बाहर लेकर आए हैं तो फिर से डिफ्लेक्शन हो रहा है, लेकिन दोनों में डायरेक्शन क्या है डिफ्लेक्शन की, magnetic field के, इसकी नीडल की, वो अपोजिट है, उल्टी है, ठीक है। लेकिन इसका डिफ्लेक्शन ये बताता है कि करंट आया। तो हम देखो इसको कैसे लिखते हैं। सबसे पहले magnet moved into the coil, अंदर लेकर गए मैग्नेट को कॉइल के, momentary deflection in G indicating presence of current. तो उससे हल्का सा गैल्वेनोमीटर में क्या होता है, डिफ्लेक्शन होता है उसकी नीडल में, ये बताता है कि करंट है। फिर हम करते हैं magnet kept stationary inside the coil. अब हमने मैग्नेट को कॉइल के अंदर stationary रख दिया, इसको कोई चेंज नहीं कर रहे, तो नो डिफ्लेक्शन, कोई डिफ्लेक्शन नहीं होता नीडल में। फिर हम क्या करते हैं, मैग्नेट इज विड्रॉन, मैग्नेट को बाहर लेकर आते हैं, तो फिर से डिफ्लेक्शन होगा क्योंकि magnetic field चेंज हुआ है। In deflection in G galvanometer but in opposite direction of first case, लेकिन इस बार अपोजिट डायरेक्शन में होगा। इसको हम दूसरे तरीके से भी कैसे करेंगे प्रैक्टिकल को, देखो ये एक कॉइल है, यहाँ पर बैटरी लगी है, ये ऑन ऑफ एक की है, यहाँ पर सेकंड कॉइल लिया हमने और इसमें गैल्वेनोमीटर लगा दिया है। अब देखो जैसे ही हम फर्स्ट कॉइल में स्विच ऑन करेंगे, बैटरी से क्या होगा, करंट पास होगा, और जब ऐसे करंट पास होता है तो एक magnetic field जनरेट हो जाता है, एक मैग्नेट की तरह काम करती है। अब जैसे ही magnetic field जनरेट होगा, इसका मतलब magnetic field में चेंज हो गया। पहले ऑफ थी, हमने ऑन की, ऑन करने से magnetic field जनरेट हुआ, मतलब magnetic field में चेंज हुआ। जैसे ही magnetic field में चेंज होगा तो यहाँ पर जो सेकंड कॉइल है, हम चेक करते हैं क्या इसकी नीडल जो है गैल्वेनोमीटर की वो डिफ्लेक्ट होती है, तो हाँ ये डिफ्लेक्ट होती है। जैसे ही डिफ्लेक्ट होती है तो हम कह सकते हैं कि इस कॉइल के अंदर भी थोड़ा सा करंट आ गया है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, करंट को कोई चेंज नहीं करते, ऑन कर दिया, इसको ऑन ही रहने देते हैं, थोड़ी देर ऑन ही रहने देते हैं, तो इसमें फिर कोई डिफ्लेक्शन नहीं होता है, क्योंकि magnetic field जैसा स्टार्ट हुआ है ऑन करने के बाद वैसा ही बना हुआ है, इसमें कोई चेंज नहीं हो रहा है, और कोई चेंज नहीं हो रहा तो यहाँ पर भी कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा, मतलब कोई करंट यहाँ पर नहीं आएगा, Induced Current नहीं होगा। फिर हम क्या करते हैं, स्विच को ऑफ कर देते हैं। जैसे ही ऑफ करेंगे तो क्या होगा, अभी यहाँ पर magnetic field जनरेट हो रहा है, लेकिन फिर करंट नहीं फ्लो होगा इसमें, तो magnetic field भी जनरेट नहीं होगा, मतलब magnetic field फिर से चेंज हो गया, ठीक है। अब जैसे ही चेंज होगा तो हम फिर चेक करेंगे क्या कोई डिफ्लेक्शन होता है। हाँ, इस नीडल में, गैल्वेनोमीटर में फिर से डिफ्लेक्शन होता है।
इसका मतलब फिर से करंट आया, लेकिन इस बार जो डिफ्लेक्शन होता है वो अपोजिट डायरेक्शन में होता है। ठीक है, तो देखो क्या है, स्विच ऑन करते हैं, मोमेंट्री डिफ्लेक्शन इन जी, हल्का सा डिफ्लेक्शन होगा गैल्वेनोमीटर में। स्टडी करंट, करंट में हम अब कोई चेंज नहीं करते, उसको ऑन ही रहने देते हैं, नो डिफ्लेक्शन, तो गैल्वेनोमीटर में कोई डिफ्लेक्शन नहीं होगा। फिर हम स्विच ऑफ करते हैं तो क्या होगा, मोमेंट्री डिफ्लेक्शन इन जी, फिर से गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन होगा but in opposite direction of first case, लेकिन फिर से अपोजिट डायरेक्शन में होगा क्योंकि हमने इस बार ऑफ किया है। सो आई होप समझ में आया होगा Induced Current क्या है तथा Electromagnetic Induction क्या होता है। So thank you.